C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक तीन, सफ़ा नंबर पंद्रह। आओ पेड़ लगाएँ। चलो बच्चों, आ गया बाग। अब्बू ने खुश होते हुए कहा। आलिया दौड़ती हुई फूलों के पास गई। उसे रंग बिरंगे फूल पसंद थे। फूलों की खुशबू पूरे बाग में फैली हुई थी। कामरान और सरफराज छोटे छोटे कदम उठाते आलिया के पास गए। आपा, ये कौन सा फूल है? कामरान ने पूछा।
ये गुलाब का लाल फूल है। देखो, इस फूल पर एक तितली बैठी है।
आलिया ने जवाब दिया, ओहो, कितनी प्यारी तितली है। सरफराज ने खुश होते हुए कहा, ये तितली फूल पर क्यों बैठी है? कामरान ने फिर सवाल किया। इतने में अब्बू भी बच्चों के पास आ गए। उन्होंने बताया, बच्चों, ये तितली उस फूल से अपनी गिजा हासिल कर रही है। वो फूलों के रस से अपना पेट भरती है।
इस सफ़े के बाईं जानिब एक तस्वीर दी गई है, जिसमें आलिया, सरफराज और कामरान अपने अब्बू के साथ एक पार्क में खड़े हैं।
सफ़ा नंबर सोलह।
ये हमारे घर में क्यों नहीं आती?
आलिया ने पूछा। सरफराज ने फ़ौरन कहा, हमारे घर में फूल नहीं हैं, ये तितलियाँ तो फूलों पर ही आती हैं।
हम भी अपने घर में फूल लगाएँगे।
आलिया ने कहा, हाँ बेटा, हम अपने घर के बरामदे में फूलों के गमले रखेंगे। अब्बू बोले,
इस सफ़े के ऊपर एक तस्वीर दी गई है, जिसमें तीनों बच्चे फूलों की तरफ़ दौड़ रहे हैं।
सफ़ा नंबर सत्रह। मैं सुबह उसे पानी दूँगा। मैं शाम को पानी दिया करूँगा। दोनों भाई बारी बारी बोले, पौधों से हमें ऑक्सीजन मिलती है, जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अब्बू ने कहा। आलिया बोली,
हम भी घर में पौधे लगाएँगे।
हाँ बेटा, ज़रूर। अब्बू ने जवाब दिया।
सफ़े के आखिर में एक तस्वीर दी गई है, जिसमें तीनों बच्चे तितलियों को देख रहे हैं, जो फूलों पर मंडरा रही हैं।
सफ़ा नंबर अट्ठारह।
मश्क, पढ़िए और समझिए।
रंग बिरंगे,
अलग अलग रंगों के।
खुशबू,
अच्छी महक।
ग़िज़ा,
खाना।
बरामदा।
मकान के बाहरी हिस्से में बगैर दरवाजे का कमरा।
सफ़े के बाईं जानिब एक छोटी सी तस्वीर है जिसमें एक दरख्त है। दरख्त पर एक छोटा सा घर बना हुआ है जिससे सीढ़ियाँ नीचे की तरफ़ जा रही हैं और एक लड़का उस दरख्त को देख रहा है।
सोचिए और बताइए। एक, बाग में किस चीज़ की खुशबू फैली हुई थी?
दो, तितली अपनी ग़िज़ा कहाँ से हासिल करती है?
तीन, पौधों से हमें क्या मिलता है?
चार, घर में पौधे लगाने से क्या फ़ायदा होगा?
पाँच, तितली के अलावा और कौन से पतंगे हैं जो फूलों से ग़िज़ा हासिल करते हैं?
यहाँ एक तस्वीर दी गई है जिसमें एक पौधा कांच के मर्तबान में रखा हुआ है। असातिज़ा के लिए हिदायात। उस्ताद बच्चों से स्कूल के बाग में लगे पेड़ पौधों के बारे में गुफ्तगू करें। हरे पेड़ों की अहमियत के बारे में बातचीत करें।
सफ़हा नंबर उन्नीस। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। खुशबू, ग़िज़ा, गमले, आलिया, तितली।
एक, खाली जगह, दौड़ती हुई फूलों के पास गई।
दो, फूलों की खाली जगह पूरे बाग में फैली हुई थी।
तीन, इस फूल पर एक खाली जगह बैठी है।
चार, वो फूलों के रस से अपनी खाली जगह हासिल करती है।
पाँच, हम अपने घर के बरामदे में फूलों के खाली जगह रखेंगे।
बाग में मिलने वाली चीज़ों पर दायरा बनाइए।
फूल, कदम, कागज़, तितली, कलम, बरामदा, खुशबू, गुलाब, किताब, पेड़, धुआँ, पौधे, गमले, कूड़ा, खिड़की, संदूक, घास।
यहाँ नीचे एक तस्वीर दी गई है जिसमें एक छोटा सा बच्चा गमलों में लगे पौधों में पानी डाल रहा है। सफ़हा नंबर 20 मिसाल के मुताबिक हिस्सा अल्फ और बे के सही जोड़ मिलाइए।
हिस्सा अल्फ, सवाल, सुबह, खुशबू, छोटा, आना।
हिस्सा बे, शाम, बड़ा, जवाब, जाना, बदबू। यहाँ मिसाल के तौर पर सवाल को जवाब से मिलाया गया है। फूल पर बैठी तितली की तस्वीर बनाकर रंग भरिए। यहाँ नीचे एक खाली खाना दिया गया है, जिस खाने में आपको फूल पर बैठी तितली की तस्वीर बनाकर रंग भरना है। सफ़ा नंबर 21। बाग से लौटने के बाद अब्बू ने बच्चों के साथ मिलकर बरामदे में गमले लगा दिए। तस्वीर को देखिए और बताइए कि कौन क्या कर रहा है।
सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है जिसमें अब्बू, कामरान, सरफराज और आलिया हैं। एक बच्चे के हाथ में मिट्टी का परात है, दूसरे बच्चे के हाथ में पौधे का गमला है और तीसरा बच्चा पानी डाल रहा है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.